लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अगले हफ्ते राजधानी में होने वाली अंतर राज्ये मार्शल आट्स परधा में हमारे राज्य का प्रतनिधित्तु करने वाला भागेशाली इन दोनों में से ही एक होगा जिसमें राज रूप पुर जिला से विर्भतर प्रभू का शिश्य राजन प्रभू जाएगा या काशिपुर जिला के महादेव चौधरी की का शिश्य जीवन चौधरी जाएगा इसका निर्णे आज यहाँ हो जाएगा यही इस कलरी महापंच का फैसला है शुरू किया जाए यह जाए बार अचल वह चुर आक्रिव बार संघ जब भूश यह भूश जब जब लो पर पारigner बर पारान कि याद वह पन्ट मिल कि वह प्रूर्टा, प्रूर्ण पुड़ेत अअआए एः टुट वह भा आवओ औरल एव North प्रतियों कीता जारी रखोगे, तो तुम अपनी हार मानते हो, तो अपना हाथ जमीन पर तीन बार मारा हो क्यों बे, यहां क्या हॉन क्यों मार रहा है, मेरा हॉन है, जहां मन करेगा मारूंगा, तू क्यों है पुछने वाला है? यह मेरा एरिया है, और वो मेरी आइटम है, अगर वो तेरी आइटम है, तो मेरे हान मारने पर क्यों है बाहर? मुझे समझके आई थी बे, छे महीनों से मार रहा हून तुझे समझकर आती थी तakingया? तुने मुझे मारा है लक्षमी नगर में थोड़ी खेटपिट हो गई है जल्दी आजओ यहां पर अब बोल क्या प्रोब्लम है भाई मैं अपनी आइटेम पर लाइन मारा था तो इसने मुझे पर हाथ उठाया तो बैं क्यों बे तुब गुंडों को बलाएगा तुम्हें डर जाओंगा क्या तुम लोग खुद को पहलवान समझते हो बताया मैं कौन हूं आदरशनगर के चा आदरशनगर का चांद भाई कराटे वाले से मुझे पिटवाते हो तुम लोग गुरू को अभी बताता हूं क्या हुआ ओ भाई यहां बड़ी प्राब्लम हो गई है तुरंद विक्रम को लेकर आ जाओ को का बीजिक जए दिए क्या प्रब्लम है यार उसमें कराटे वाले को बुलवा कर मुझे पिटवाया तू उनकी पिटाई कर यह क्या कर रहा है तू ब्रीधिंग ब्रीधिंग से ही बॉड़ी टाइट होती है कुर्सी तोड़ना और लकड़ी के टुकड़े करना ऐसा बच्चे करते हैं तो तू क्या करेगा बें मां हां क्या हुआ बेटी नाना जी की फोटो मेरे सूटकेस में नहीं आ रही आप रख लोगे फोटो सूटकेस में मत रखो बेटी तूट जाएगी इसे अलग से पैक करते हैं फिर ले चलेंगे हां ले जाएगे इस शनीचर को कहीं नहीं ले जाने वाला इसे यह आख लगा कर चला दूँगा पापा के फोटो को कुछ हुआ तो बहुत बुरा होगा जब का कि इसे घर पर ही नहीं रखना है तो तुम इसे साथ क्यों ले जा रही हो इस साथ हेकर जमीन अगर आपकी हो जाए तो आपको कैसा लगएगा तो क्या थोड़ी देर के लिए आख बंद करके यह लाइंड आपकी है यह सोच लिजे और बताएए कि आपको कैसा लगता है सीता वरडी में बंगला बंगले के सामने ब्यम डवली और बेंच कार लॉकर में बहुत सारा पैसा घर में बहुत सारा सोना और सिंगापूर में आपकी बेटी के साथ नाज गाना वा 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 लग रहे जैसे स्वर्ग मेरे सामने है तो आप ऐसा ही समझ लीजिए तो क्य पापा इनकी हेर स्टाइल कितनी अच्छी है आपकी बेटी क्या कह रही है इसको आपके बेटे की हेर स्टाइल बहुत पसंद आई है कुछ देर के लिए मुझे तुम्हारी गोद में सर रखने का मन कर रहा है रख लो ना आप ये बात मुझसे कब कहेंगे मैं इतनी देर से यही सोच रही थी अब बस्तेंड में लोगों का सामान उठाने वाली की लड़की को ऐसे बालो वाला लड़का मिलना बड़ी बात है और तुम्हारी माजे से बहुत बड़ी कअलेक्टर है माठीर पर रक्कर गलीजिली घूमकर बरतन भांडे बेचती आ तेरा बाप्व भी नहीं है मेरे मातों बिजनेस परसन है पूराने कप्रों के बदले बरतन भांड़े बैचने वाली विजनेस परसन है तु वहीं है तुम्हारी य। मेरी माना की बेच ओड़ी करती आप तू हमारे साथ बिलकुल नहीं आ सकताmill के तू नहीं आ सकता कराटे फाइटर समझ कर बोलाया और तु वहां से दुम्दबाकर भागाया थो के बात वो नहीं है यार अरे वो तो मुझे ब्लेक बैल लग रहा था और मैंने दो हफ्ते पहले क्लास जॉइन की है अरे खाली क्यों है सारा समान कहां गया पापा का ट्रांसफर हो गया फिर से का हुआ ट्रांसफर अरे राजरूपूर में हुआ यार राजरूपूर क कि बात चट चाबूपूइमाँ यार बात ब要ग पादेट आट टो तो उ एंग, प्रूबटिक बात्ट्च रगता द्या कि यारे राजरूप कर दो कर दो कर दो जल्दी चलो तुम लोग मां यह बैग पकड़ो ना क्या हुआ तुम लेके चलो ना इस सुटकेश को उसी को चितकाना ठीक होगा उठेगा तुम से लगता है वो सुटकेश बहुत भारी है तुम यह ले लो अलका है हलका होता तो क्या वो सुटकेश में तुम्हें दे देता है चलो चलो क्यों सर राज रूप पूर में किसी काम से आया है वो ख्या है ना भाई रिश्वत लेकर लोन दिया था पनिश्मेंट में यहां बेज वो जगे इतनी खराब है जगे तो बहुत अच्छी है बस लोग थोड़ा आजीव हैं देश कितना भी आगे बढ़ गया हो लेकिन वो लोग अभी भी 200 साल पीछे हैं किसी भी तरह के बदलाव से डरते हैं वो लोग इसलिए केबल और इंटरनेट भी नहीं है वहाँ पर सिर् सिगनल नहीं तो फोन किस काम का है कि यहां पर क्यों रोक दी चलो आगे यह राज रूपपूर की सीमा है इसके आगे कार बस कुछ भी नहीं जाती तो फिर गाउं के अंदर कैसे जाएंगे वो है न गाउं की सिमा पर वो भेंकर से मूर्थी के लिए किस की है वो राज महिंदर वर्मा नाम के बहुत बड़े कलरी के गुरू थे वो आपके शहर में ही पैदा हुए थे कलरी यह क्या होता है अरे कलरी है पापा इंडियन मार्शल आर्ट यहां पर बहुत फेमस है यहां पर सभी जगहों से ज्यादा राजरूपूर में कलरी जरूरी है अगर किसी को कोई समस्या होती है तो कलरी के जरीए ही उसका निप्टारा होता है कलरी से कैसे निप्टारा करते हैं तुम से पूछ रहा हूं कलरी से कैसे निप्टाते हैं चलिए दिखाता हूं ये सब क्या है? वहाँ हो क्या रहा है? इसका नाम मुरली है, राजगोपाल की पहली पत्नी का पुत्र और इसका नाम है मनोहर, राजगोपाल की दूसरी पत्नी का पुत्र राजगोपाल की मृत्यू के बाद उनकी सारी जायदात बराबर बाट दी गई है, लेकिन उनका एक पुष्टैनी घर अभी रह गया है, ये कहता है मुझे चाहिए, ये कहता है मुझे चाहिए, उस घर को लेकर दोनों में विवाद है उस घर को बेज कर जो पैसे मिले वो दोनों में बराबर बाट दिये जाये तो, मुझे पैसे नहीं चाहिए, वो घर चाहिए मुझे भी वो घर ही चाहिए, जब तो इसका फैसला कलरी से ही होगा तुम दोनों में जो जीतेगा घर उसे का होगा, शुरू करो यह क्या है, वो मर गया क्या, जी मर गया राज गोपाल की दूसरी पत्नी के पुत्र मनोहर का हुआ, यह कलरी सरपंचों का निर्णे है तो पुलिस केस नहीं होगा क्या, आते समय आपने जो सीमा देखी थी न, उस सीमा को लांकर पुलिस वाले यहां नहीं आ सकते, आप गाउं के उस सरपंच को देख रहे हैं, वो जो भी कहेंगे, वही फैसला मानने होता है अरे वापरे, यह कैसा गाउं है, यह कलरी एक दूसरे को मारने के लिए है क्या, मुझे भी पानी दीजिए, दो भूल प्यूंगे, तब जाके जान में जान आएगी, तुमने दो बूंदे मांगी थी न, मैंने चार बढ़ा कर छे बूंदे दी दी, संभाल कर पियो, वरना मैं एसिस्टन मेनेजर हूँ, आपका सारा समन कल ही आ गया था, सब अंदर लगवा दिया है, हाउस ओनर किसन कुमार घर के पिछले पोर्शन में रह रहे हैं, उनको बता जिया थे कि आज आप पहुंचने वाले हैं, ओके, जड़ा मरा पेट खराब है, हम कल बैंक में मिलें मा, मा, घर में कहीं भी पानी नहीं आ रहा है, कहीं पानी नहीं आ रहा है, जल्दी पानी लेकर आते हो, या ऐसे ही बाहर आकर तुमारे समने घुमो, सुनो, पापा को बोलो पेपर से काम चला लें, पापा, मा ने पेपर से काम चलाने के लिए का है, मार डालूंगा, क्या ह अमा क्या देख रही हो कुछ नहीं बेटा अच्छा हां सुनो ओनर से कहो पानी नहीं आ रहा है ठीक है मा किशन जी किशन जी यहां कोई किशन जी मैं ही हूं किशन कुमार क्या बार हम आपके सामने वाले पोर्शन में अच्छे रहने के लिए आया है हमारे यां पानी नहीं आ रहा है पानी नहीं आ रहा है पानी तो मैंने सुबह ही भर दिया थाएर अभी अभी तो मुझे बाहर जाना है अरजेंट है हां थोड़ा अरजेंट तो है दरसल पापा बातरूम में है तो Angle इस तरफ से आगे थोड़ा उपर जाओगे, तो जंगल है, वहाँ ऐसे बहुत से पत्ते मिलेंगे, एक बंडल लेकर आजाओ, तब तक मैं पानी का कुछ करता हूँ करता ही, करता है, रख घएला है रखढ़ा से बाओे प्यों मुखदा खुट, भादा था फपक बंड़ा है करें तो करें देखलें, पत् determining फोज़ा है झाल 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 आप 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 भाई मैं नापपूर से आया हूँ आज है आया हूँ यहाँ तो पेड़ पर क्यों लटका हुआ था पेड़ पर पत्ते देख रहा था आप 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 सद्रे आप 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 अब इस कहानी का अर्थ कोन बता सकता है? शेर आय तो जौर से चिलाना चाहिए इससे डरके शेर भाग जाएगा जहां शेर गूंते हुआ हमें नहीं गूंड़ना चाहिए इसका अर्थ यह हुआ शेर आय तो हमें आंग बंध कर लेनी चाहिए ए विश्णू ये कभी मत सोचना कि तुम्हारी आखे नहीं है तुम्हारी आखे नहीं है फिर भी आपस में तुम लोग एक साथ हो और तुम सब के लिए मैंत हो ना कहानी का अर्थ है जान चली जाए लेकिन जूट नहीं बोलना चाहिए हमेश्या सची बोलना चाहिए अब मैं तुम सब को एक और नहीं कहानी सुनाओंगी पहले पढ़ाई उसके बाद गाने एक गाव में राजा रहता था कहां चली गई अभी तक नहीं आई काम चोर है ये जान बुझकर रात में स्कूल में रुख गई होगी लगता है अब वो नहीं आएगी तुम जाओ अब यहां नहीं आएगी तो कहां जाएगी दीदी राहु काल शुरू होने वाला है तुम जा सकते हो मैं वो स्वान पदक लाकर आपके कदमों में रख दूंगा गुरू जी कैसे जीतोंगे ये ज़रूरी नहीं है पर जीत कराना याद रखना माधव संभल कर चलता हूं दीजे ठीक है छोटे लेकिन जाते समय पीच में कुलदर दिखाई नहीं देती है वो रोज उसका पीछा करते रहो पता लगाओ कि वो कौन है लेकिन बात अपने तक ही रखना वहां से लोट कर उसे अपने हाथों से काटूंगा इस नल में साधा पानी आता है और इस नल में सुबह दस बजे तक गरम पानी आता है एक और जरूरी बात ये है कि मुझसे मिलने के लिए बहुत सारे पेशेंट आते रहते हैं अपने घर का कच्रा आप लोग बाहर मत फेंकिएगा ठीक है सर तुमें ही कह रहे हैं बाहर जाकर इदर उदर लोटने मत लग जाना यह का ना सर ये क्या बात हुई मैंने तो घर का कच्रा कहा था आप उनके लोटने की बात कर रहे हैं बोलना चाहते हैं कि इनकी आखों में इस घर का कच्रा हूँ मैं देखा ना सर कितनी जल्दी समझ गई मेरी बेबी बहुत होश्यार है मेरा तो पता नहीं लेकिन इनका दिमाग जरूर कर लो अरे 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 रुकिये यह क्या कर रहे आप लोग यह लीजे आपके पत कि लगता है नाकपूर वालों में घुस्सा बहुत भरा हुआ होता है कि दूरी सुभेर जब गई थी मैंने कहा था ना जल्दी आना कहा रह गई थी कहा था चोटी मा कहा था सब्चू नहीं आई राख कहा मर गई थी तेरे इंतिसार बेट किती देर तक वो बैठा रहा यहां पर मैंने कहा ना वो तुझे सर पे बढ़ा के रखेगा लेकिन तुझे उसकी अखर ही नहीं है वो बात नहीं है चोटी मा वापस आते समय क्लास का एक लड़का फिसल कर गिर गया मेरी बला सिर वो जी है या मरे मुझे उस लड़के से कोई लेना दिना नहीं ऐसा मत बोलिये चोटी मा बहुत अच्छे लड़के है वो आपने मेरे बारे में क्या बोल रही है मैं बांचू पच्चों के बारे में मुझे कुछ नहीं पता मेरे बच्चे नहीं होगे मैंने ऐसा नहीं कहा बापा अगर दुबारा जुबान खोली तो मार डालूंगा अरे अरे तो कहा जा रही है जूपे बरतर पड़े है तो को साफ करेगा जब जारूंगे साफ में कपर दूप नहीं करेगे तो को साफ करेगा जल जल दी वे ब्रूस ली क्यों भाई घर में इतनी शामती कैसे है तुम्हारे माबाप जंगल में लड़ने गये हैं क्या पापा अपने बैंक गये हैं मा और बहन बजार गये हैं तो तुम यहां हाथ पैर क्यों चला रहे हो कुंगफू है या ताइकॉन्डो उससे भी ज्यादा पाउरफुल जैपनीज कराटे है यह वैसे यह चोट शाम तक कम हो जाएगी तुम यह काम करो कलरी सीख लो यह कुंफू ताइकॉंडो सब उसी में से ही निकले हैं सिखोगे ना कहां सिखाते हैं यह इस गाओं में सयकोडों लोग मिलेंगे सिखाने वाले सिखोगे चलती हो नाना जी शाम को चल्दी आ जाओंगी कहां गई है लड़की घर पे है या कहीं जाके मर गई कहां जाओंगी दाई मा बेटी दाई मा बहुत देर हो गई आपको आये हुए नहीं बेटी बस अभी आई थी ठीक है चली से खाली जा बेटी क्यूं मेरे लिए इतनी मुसीबत उठाती हो चार देन इधर उधर जेलूंगे फिर तो जाना ही है ऐसी बाते करेंगी तो मैं रोड़े लगोंगी आपको कुछ हुआ तो मैं मल जाओंगी हां कैसी बात कर रही हो तुम मुझसे रोज मिलती हो ये पता चलेगा तो तेरी सोतेले मां तुझे जीने नहीं देगी कोई बात नहीं उनको मैं समालू मैं अब जाए आप जल्ली जाएं यहां से संबल कर जाना है ही अब जाएं अब यह दो प्रेंग, प्रेंग! प्रफ भाप तेस भाप वाप तेस भाप तेस्ट जो जाएा? जींग! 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 कि हमें देखकर भाग क्यों रहा था तो क्यों मतलब अभे सिधा जवाब देना आप लोग बेवजे मारते हो तो भागना ही पड़ेगा ना आज फिर जंगल में क्यों आये हरे तू मल्याली खुबसूरती देखने के लिए आये था मल्याली लड़की देखने के लिए था क्या है वो लार्ज बुश है ना वो बड़े पेड़ होते हैं ना उनकी फोटो खीचिने के लिए आया था दरसल में बॉट्णी पड़ रहा हूं ना भाई यह देख है इस लड़की जी फोटो खीचित तुन्हें वो आपको दिखाने के लिए खीचित आमें क्यों दिखाएगा या तो आप लोग एक लड़की के बारे में पूछ रहे थे ना वो यहीं लड़की है के नहीं यहीं क अरे वाँ आप लोगों के टीके और बाल तो बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे साथ खड़े होकर जरा एक ग्रूप फोटो खीचालो ना नहीं लेगा तब प्रॉब्लम है फसे गांदू ठीक है ट्राइए करूँगा ट्राइए करने के नाम पर गाउ में सबको गुस्ता क्यों आता है सुनिये वह लड़की रहती का है और करती क्या है मुझे तो कुछ भी नहीं पता सॉरी सर कोई बात नहीं बेटी है यह थैंक सर हेलो गुद मॉर्निंग अली बेरी बेरी गुद मॉर्निंग रोज वो घर से निकल कर यहीं पर आती है और यहीं से घर भी जाती है चुप चप उसे फॉलो करना आसमान से गिर के खजूर पे अटकना इसे ही कहते है यह क्या अंजली रोज सोला चूडियां पहन कर आती हो आज सिर्फ चौदा ही पहनी है हाँ गोपाल कल दो टूट गई थी लेकिन तुम्हें यह बात कैसे पता चली गोपाल भगवान ने हमें आखें भले ही ना दी हो लेकिन कान तो दिये हैं ना चूडियों की आवाज से पता लगा लिया अंजली क्यूं मैंने कौन से कपड़े पहने हैं कितनी चूडियां पह पूली गई थी लेकिन अंजली हैं हमने मिलकर बनाई है यह गुडिया खुबसूरत है ना अंजली है बहुत खुबसूरत है मुझे कभी किसी ने ऐसा खुबसूरत गिफ्ट नहीं दिया तो फिर एक अच्छा सा गाना सुनाओ ना ओके आज पड़ा ही नहीं होगी पुल्डे गाने ही गाने बजेगी चलो जीए अपने अपनी जगे पर जाके बैठ जाओ मैंग को फो जाओ monitored कुछिए वत्व न विन Tamara कर ऐसेормå हुआ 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 है बीस्ट वीन है पिस्ट विनन चर्ट योरी इस्त बीस वीस वीस छूँ झाल लिए अह लड़के लिए अब हुँ व जोर औरोगा... प्दिए लिए यह लुब हरुब विए लिए लुप लुब हुँ Usu अंपिए वाँ कि अब खर का काम ना करना पड़े इसलिए चोरी छुपब भाग जाती है घर का काम पॉंप करेगा तेरी मरी हुई मा आके करेगी नहीं चोदी मा मैं खुद करूगी उठाई यह पोट्ली जल्दी कर करें है पुदी की मारे गुद्रे मेरी गूरिया चैने धर कि यहां पोटली नहीं चोड़ोंगी चल नहीं चल नहीं चल नहीं कहा है पुछा नहीं देखिए ना ना से क्या करेंगी हाथ मैं तो चलते नहीं इस पुट देगे तुझे क्या पचाएगा चल चल के काट कर आप कि इसनजी कि यहां प्रूसली चिल्ला क्यों रहो बुझे थोड़ी रूई चाहिए कि इसनजी कि उप्छे वाले जार में लेलो किशन जी मुझे एक सूय धागा भी चाहिए क्या रे यह कोई कपड़े की दुकान है नहीं किशन जी थोड़ा आरजेंट है प्लीज वहां कैलेंडर में लगा होगा लेलो किशन जी, मुझे एक information चाहिए यहां की लड़किया कैसे लड़के पसंद करती है क्यों भई, तुम्हें आये एक हपता भी नहीं हुआ लड़कियों की inquiry शुरू कर दी अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं किशन जी नाकपुर के मेरे एक दोस्त को यहां की एक लड़की पसंद है उसने मुझसे पूछा और मैंने आपसे बताएने किशन जी नारियल के पेड़ जितना लंबा हो जो नारियल के जैसे बाल हो जिसके नारियल जैसा चेहरा हो जिसका नारियल जैसी बोली हो जिसकी, शरीर पर नारियल का तेल लगा कर, नारियल का फूल लेकर घूमने माले लड़के को क्या हुआ, हस क्यों रहे हो प्लीज किशन जी, सीरेसली पूछ रहा हूँ तो सीरेसली बताईए न, बताईए किशन जी इतना सीरेस भी मत हो यार, लड़का पैसे वाला है, मिटल क्लास है, कितना पड़ा लिखा है वो ग्रेजेशन किया है, फैमिली बेक्ग्राउंड, ऐसा लंबा चोड़ा कुछ नहीं है, वो दिखने में कैसा है, एवरेज, अबव या बिलो, कुछ भी हो, एवरेज कहा न मैंने, और उसका दिल, दिल से तो राजा है, उतना ही काफी है बूसली, उसको बे धड़क प्यार क समझ गए ना, आइडिया तो बुरा नहीं है, हम, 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 हम प्रश प्रश चरोपा लुड़ारे टो वाँ हां। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कौन हो तुम कि उस पेर के पीछे क्यों चुपे हो आगे मता ना यह गुडिया यहां कैसे आई मैंने उसे ठीक करके वहां रखा है गुडिया को तुम ने ठीक किया हाँ वो उन बच्चों की गुडिया को जल्दा देखकर तुम्हें परिशानी हुई थी ना यह गुडिया ओन बच्चों नी दी है तुम्हें कैसे पता तुम तुम मेरा पीछा कर रहे हो क्या बताओ कौन हो तुम अगर अपना दोस्त मानोगी तो दोस्त हूं नहीं मानोगी तो कुछ नहीं कि दाइमा दाइमा अरे कि दाइमा दाइमा क्या हो आपको अरे आपका शरी तो तब रहा है कर रात से ही वुखार है मुझे चलने के भी इमत नहीं हो अगर मैं ना आई तो तुम परिशान हो जाओगी यह सोच कर चलिया कि दाइमा उचे उचे समल कर समल कर दाइमा देख कर आईए मेरे साथ आप इदार आईए हो जो कि भी मुझे ही डुण रहे थे ना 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 Na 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 एपार आ कि अधूरा ये खुर्ण थो क्वारा आज़ा प्रफुर्ण समालगर दिखकर आये कि आई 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 दाइमा समलकर पैठिये दाइमा यही रुक्ये में घर से दवाई लेकर आती हूं नहीं बेटी दो दिन में अपने आप देखो जाएगा आप बोली मत आपको बहुत बुखार है आप सोचाईए सोचाईए आप उठीगा मत मैं अभी आती हूं है है चश्मिश चिपकली धर जाईगी यहां से किसी को भागते हुए देखा नहीं भाई जिसकी कई थी उसकी फोटो ली आप बोलो और मैं फोटो ना लूँ यह देखें ना भाई देखिए कैसे कैसे फोटो लिए देखें उसका चैरा कहा है रहे वह मास्क के पीछे हैना सराब्साइब सब्सक्र host उससे मिला था क्या मिलकी से मिलती समय वी उसने मझम नहीं उता रहा था वह दौना मिलकर बार बारी एमेंड्स के पीछे बाग गए थे क्या का तो ने आघ़्े नाम नाम अदर से खोकला था उसने अंदर जाकर मास्क उतारोगा यहीं सोचकर मैं अंदर कुदा तो देखा कैसा छोग क्योंकि वह पेड़ के अंदर नहीं था थोड़ी दर बाद देखा वह आप लोगों से जगड़ा कर रहा था मैं अगर वह फोटो खीच कर आप लोगों को दिखा था तब आप मुझे कहते कि हमारी फोटो हमें दिखा था इसलिए मैंने नहीं कीची वह जो भी हो लेकिन हमसे बहुत खेल खेल रहा है चैसमेस चाहे मास्क के पीछे चेहरा हो यह चेहरे पर मास्क हो तो जो भी फोटो ले उसका चेहरा मुझे दिखना चाहिए नहीं तो तेरी नाक चेहरे से अलग कर दूंगा तो भी मास्क प्यान कर उसकी तरह गुंगता रहेगा चल रहे है भाईया आप लोगों के साथ एक ग्रूब फोटो लेगा है अ प्लीज चोटी मा प्लीज में अभी आजाओंगी कि अहां जाना है तुझे इस बुटे ने फिर से कपड़ों में गंदगी कर दिये बद्बू से मरी जा रही हूं इसे कौन चाहिए गाहे कि छोटी मा चाहिए है यही तो थी उशा उशा मेरी विक का है एक मेरे टुक्यों उससे पहुचा लगा रही हूं वोते ही दे दूंगी मेरे विक को पोच्छा समझ रखा है तुझे यह क्या कर दिया मेरे विक का मार रणुगा तुझे इसे मैं सुखा के लागी आज में शुदूगा तुझे ऐसा नहीं मारेगे तु आज में देखाओ क्या है चोटी सी कलती हो गई क्या हुआ विक का ओमलेट बंगा तुम्हारी सारी हरकते समझ रहा हूं तुम दोनों मिलकर नाटक कर रही हो जानता हूं मैं कोई आरा गरा नहीं हूं पहले से मैंने इसका हल निकाल रखा है तुम्हें लगाओगा मेरे पास एक ही वीग है गलत बिलकुल गलत मेरे पास दूसरा वीग भी है अब लगा लो विग किशन जी क्या हुआ बुखार उतारने की दवा चाहिए भुजे ठीक तो हो फिर बुखार के दवा की हो मेरे लिए नहीं पापा के लिए चाहिए सुबह तो ठीक ठाक लग रहे थे अब सर्दी बुखार टेलीग्राम करके तो नहीं आएगी ना जल्दी कीजिए वहां दूसरे खाने में पीले रंग की बोतल होगी लेलो यह वाली ना दाइमा दाइमा जब उठिये आरम से अरम से कौन हो तुम गबराईए मत दाइमा अंजली को क्या हुआ बेटा कुछ नहीं हुआ दाइमा उसकी चोटी माने उसे काम करने के लिए कहा है इसलिए उसने मुझे भेजा है यह दवा खाली पेट नहीं खानी चाहिए पहले यह अच्छा आप है कौन यहां जंगल पर छुप कर क्यों रहती है अब तुम्हें क्या बताऊं बेटा अंजली को इन ही हाथों से पाल कर बढ़ा किया है तो फिर अंजली को छोड़ कर यहां क्यों रह रही है अंजली जब तीन महीने की थी तब उसके घर में काम करने आई थी मै उसकी सोतेली मा उसकी देखभाल नहीं करती थी बाप भी उसकी फिक्र नहीं करता था उसका पालन पोशन सब मैंने किया है इसलिए वो मेरे बहुत करीब हो गई उस पर और जुल्म करने के लिए उसकी सोतेली मा ने अपने एक दूर के रिष्टेदार को घर पे रख लिया वो बहुत गंदे विचारों अलाव्यक्ती था थू अंजली क्या हुआ अंजली अरे बतमाश कहीं तो गमीना शरम नहीं आती तुझे यह क्या कर रहा है थोड़ोंगी नहीं मैं तुझे इतनी हिम्मत तुने राजन पर हाथ उठाए इसने जो काम किया है हाथ में चपल होती तो उससे मारती दाइंबा दाइंबा मुझे चोड़ों तो तेरे टुकड़े टुकड़े करके कुतों को खिला दूगा बाचा दाइंबा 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 विचारी बिन मा की बच्ची को कुछ होना जाए इसलिए उसके करीब ही इस जंगल में छुप छुप कर अपने दिन गुजार रही हूं बेटा दाइंबा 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 बेटी आपको उठने के लिए मना किया था ना तो आप काम क्यों कर रही हैं बुखार कम हो गया बेटी कम हो गया हां कल एक लड़के के हाथों दवाई भिजवाई थी ना तुमने तो मैं उसी से ठीक हो गई क्या हां बेटी पता नहीं वो लड़का कौन था पर बहुत अच्छा लड़का था है भगवान में तो उसका नाम ही पूछना भूल गई रा अज फीर ककी आप अट से ना शारुक के गाने अंना सल्मान के कोई नहीं बचेनगे तो क्यों अंजली ओशारुक के गाने सुनाने की प्रेकोर्डर टूट गया है ना रोको एक कौन हो तुम्हें कहा था ना दोस्तों टेप रेकोर्डर तुमने ठीकिया हां किया और दाई मा को दवाई तुम्हें ने दी थी हां तुम्हें सब क्यों कर रहे हो तुम्हें से पूछ रही हूं क्यों कर रहे हो यह सब क्योंकि तुम मुझे पसंद हो तो फिर अपना चेहरा क्यों छुपा रहे हो क्योंकि तुम तु दिखने में बहुत सुन्दर हो लेकिन मैं जरा भी सुन्दर नहीं हूं चुपना कैसा डरना कैसा जैसे भी हो मुझे पसन हो चुपना कैसा डरना कैसा जैसे भी हो मुझे पसन हो प्यार का रिष्टा है ये दिलों का है ये नाता सपने देखो तुम्हारे रुक जाओ ना चुपना पाओगे अब चाहे कहीं जाओ तुम्हारे जैसे भी हो मुझे पसन हो ओ यारा मीरे जैसे भी हो मुझे पसन हो प्यार का रिष्टा है ये नाता सब्स्सक्राइब का ये जाओगे ये जाओगे नाता सब्स्सक्राइब का ये जैसे भी हो मुझे पसन हो सीधे सदे ठेघे हो तुम रंग रूप से क्या लेना दिल के अच्छे हो तुम चाहत हो तुम ही मेरी किसमत हो तुम ही मेरी अपना तुम ही को मानां जिन्दगी तुम ही मेरी चुन लिया मैंने तुम्हें चाहा है मैंने तुम्हें नादा बढ़ तुम हो कैसे समझाओ तुम्हें भोली सूरत ने तुम्हारी चुरा लिया मेरा जिया प्यारी प्यारी बातों ने धल पे कर देया जादू मन चाहे कोई अलबन के रागी नी मैं ब्रेव किगा छुपना कैसा डरना कैसा जैसे भी हो मुझे पसंद हो ओ यारा मेरे जैसे भी हो मुझे पसंद हो आखों में है सुरत तुम्हारी सासों में तुम ही हो धड़कने मेरे कहें मन में बसे तुम ही हो छुप जाओ चाहे कहीं में तुम को ढून लूँगे एक बार मुड़के देखो चाहत हूँ मैं तुम्हारी प्यार भरे रंगों से तस्वीर है बनाई तन मन अरपन करके हो गई अब मैं तुम्हारी अब तो बिन तुम्हारे कहीं भी मन लगे न सपने देखो तुम्हारे दिन रत सजना छोड़ू ना में हाथ तुम्हारा जीवन भर में ताम लूँगे छुपना कैसा डरना कैसा जैसे भी हो मुझे पसन हो तुम कैसे दिखते होगे पता है मैंने कितना सोचा था तो कैसा हूँ जैसे सोचा था वैसे ही हो मतलब मैंने जैसा सोचा था तुम वैसे ही हो हलो क्या कहा हलो क्या समझू मैं क्यों रे चसमेश बीना मास्क वाली उसकी फोटो कीची नहीं अभी तक तो नहीं लेकिन आज कल में जरूर उसकी फोटो को खीच कर दिखा दूगा आपको तुम रहने दो हमें पता चल गया है कि वह कौन है कौन है वह तो ही है है टपकादे इसे क्यों रे चसमेश डर गया क्या है थोड़ा मोड़ा नहीं आखोंसे जर्णा बैरा है मीचे से भी गिली हो गए होगी है मजाग कर रहे थे आप लोग भी मजाग करते हो क्यों रहे वह मास्क वाला अभी तक दिखा नहीं नहीं आज जस्ट मिस हो गया कल उसका चेहरा जरूर आपको दिखाऊंगा चल रहने दे अभी कल तेरा हॉलिडे है हॉलिडे पर क्यों भाई कल को त्योहार है क्या बहुत ब है रुको यह फोटो तो वहां से आते समय तोड़ी थी न तो यहां कैसे आ गई है तो तोड़ी थी नागी टिप तो बच गया था अब इसज़ा जिन्दाए या पहुँगे बापके पाद मेरे चपल में से चुपक आई अब देखो तुमरे क्या आप में जुद्धी जाएगा चल्दी इस्टोफ के पास आओ तुम्हें लिए जल्दी करो पर बोट मज़ा रहा है तुम लोगों को मैंने कहा था ना कि मैं बहुत होश्याइर हूँ मेरे पार बहुत सारी भीग है अब क्या करोगी अब क्या करोगी ये क्या है टोमेटो सोस है पापा ज़रा मुझे दिखा पहले खर साफ करना बाद में खुद को साफ करना रुको पापी कांटे को कांटे से निकाला चाहिए पापा की बात भूल जाओ इनने में देख लुए ये अट लेहना मैं जानता था तुम्हीं जीतोगे नेशनल चैंपियन नहीं इंटरनेशनल चैंपियन बनना है आपकी आशिरवास से जरूर बन जाओंगा गुरू जी यह कौन है यह यह चश्मिश है बाद में बताऊंगा इसके बारे वाई उसने इतना डिफिकल्ट कॉंपिटिशन आपकी वजह से अब मेरे हाथ में क्या है अपने हाथ की विद्या सिखा रहा हूं जीतना हारना तो इनके हाथों में ही रहता है स्वन पदक जीतकर आने वाले राजन को मेरी तरफ से यह पुरुसकार यह ले छोटे अब यह तेरी बीवी बनेगी अगले श्रावन मास में तुम्हारी चहेती अंजली से तुम्हारी शादी होगी यह स्वन पदक पिखला कर उससे मंगल सूत्र बनवा कर उससे अंजली को पहना होगा चुकर ही जब इतना नशा चड़ रहा है तो सुहागराद में क्या होगा यह सोचकर मेरा दिमाग खराब हो रहा है तब तक तुम मुझे जरा तम से कुछब पूछना है चुकर है कि यहां प्रूसली सुबह सुबह साइकल से जगड़ा कर रहे हो अरे इतने घुस्से में क्यूं हो मैंने कहा था ना मेरा दोस्गाउं की लड़की से प्यार करता है अरे हाँ वो गुलाब के दिल वाला क्या हुआ उसका तुम्हारा दिल गुलाब का नहीं केने का फूल है कह उसकी किसी दूसरे लड़के से शादी तय हो गई है तो आप क्या करने वाला है वो कुछ समझ नहीं आ रहा पागलों की तरह घुम रहा है तो उसे बोले काम करे वो उस लड़की को लेकर कहीं भाग जाए और शादी कर ले मजा आएगा उसमें इतनी हिम्मत नहीं है यही त प्रादम हो जाएगी वैसे बात बताओ ऐसे लड़के से तुमने दोस्ती क्यूंकि सुनिये कि शुर्ण जी मेरे दोस्त के बारे में ऐसा मत बोलिये प्यार करने के लिए इस ज़रूरी है क्या यह नहीं हो तो प्यार नहीं हो सकता वैसे इस इंसान ने कभी किसी से प्यार प्यार किया हो उससे इस सब पूछ रहा हूं मेरी बेखूफी है वै ब्रूसली वैसे उस लड़की को लेकर तुम्हारा दोस्त सीरियस है ना बहुत सीरियस है और लड़की भी सीरियस है ना फता नहीं आई लव यू बोला था ना नहीं कहोगा शैद कि यह सबसुक्त कि आ या थिर तुम्हारे दोस्त ने अई लव यू कहा किया नहीं कहा था टैरना तौ आता नहीं है चले है समन्दर पार करने पहले उस गुलाब दिल लड़के से आई लव यू कहने के लिए बोल उसके बाद उसके बाद अगर लड़की ने भी आई लव यू कहा तो सोचेंगे कि क्या करना है अगर जो कि अगर उस्टा नाश्टा रेडिया आपका विए इधर यहाँ प्लाव में दबाती हो पापा रोज इस तरह विग निकालना लगाना आपको परेशानी होती होगी ना थोड़ी थोड़ी होती है जैसे तुम्हारी मां के साथ होती है लेकिन आज से इस विग को निक आपकजे ऐसा प्लान किया है और एक शोटी भूतनी ऐसा क्या किया तुने अब ने मांकि चपपल पड़ लगा था सूपर ग्लीव क्या है सब्सक्राइब कि तो वाइप आपको अपर नहीं है। पापा पापा क्या हो वापा? जरा मेरी विग कीच विगल पाप मैं लिका का मैं लिकाओ पापा पापा अपे देखल नहीं है अच्या आप आपके लिए एक मिनटा पैसे ही बैठे रही बस थोड़ा सा जलेगा बस थोड़ा सा जिन्दा हो यह अपनी मां के पास पहुच गए अजली अजली क्या हो अविक्रम बाहर आओ कि जरा यहां पीट पर भी लगा कि अबर भाई कि क्यों रहे चंगल में वो क्यों जाती है कुछ पता चला किसी से मिल लें कौन है वो बता नहीं भाई वो हमेशा मास्क में अपना चारा छुपा कर रखता है उनके बीच बात कहा तक पुछ जैसा कि वो चस्मिस बता रहा था दोनों के बीच मामला बहुत ही सिरियस हो गया है वाई तो तुम लोग यहां क्या कर रहे थे कौन है वो बलो कौन है वो उधर देखो भाई वही है लग लाला लाला लैक छरा है तो बाहर निकल कर तुको बाहर से बाहन देगा विलकुल ठीक आज़ो सीधे आज़ो आज़ो नहीं भाई वहां नीचे उसने जरूर कुछ रखाऊगा तो फिर जिस तरह से वह वहां गया है उस तरह से हम भी जाएंगे तो फिर जाएंगे प्याएंगे आए आएंगे वे तो आएंगे प्याएंगे हखशशशब लốngाज झाल अभी तो नहां कर आई थी तू फिर का जा रही है वो सर पर चिंगले गिर गई थी क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ कल बहुत गुस्सा आया था तुम्हें गुस्सा तो बहुत आया था इसलिए चला गया था क्यों आया था इत्मा गुस्सा वो तुम्हारे शरीर को इदर उदर छूँ रहा था मुझे गुस्सा नहीं आएगा मैं कौन हो नहीं पता, कैसी हो ये भी नहीं पता, तुम पसंद हो या नहीं ये भी नहीं पता, फिर भी तुम्हें इतनी पसंद क्यों हूँ? पता नहीं कल तुम इतने गुस्ते में चले गए थे, आज दिबारा क्यों आये हो? तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ कहो तो कहो तुम कहो तो मैं भी तुमसे बात कहूंगी तुम कहो ना तो पहले तुम कहने वाले तुम कहो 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 को! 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 जली! को! I love you! जली! को! को! जली! जली! को! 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 इसी तरफ आया था वो राजन क्या हुआ यह है के रहान? हुआ क्या है? कुछ तो बताऊ मुझे अरे पाप्री! तुम जायो! जायो हैं से जल्ली अंजली कहा है बात्रूम बे है जाकर खवर ख़े लो उसकी पातान यह उसे क्या हुआ बार बार जाके नहाने तुम जाऊ जायो चल्दी जाओ तुम जाओ, अब जाओ थोड़ी देर बाद में दायमा के पास जाओंगी वहाँ पर मिलेंगे, अब जाओ झाल, थोड़ी जाओ प्राभर प्रावा ठालो डिए! चिंगा टॉण विप्यों rise जड़्क लिएक इने लिए दो क खिए! एए! हुआ! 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 लेकिन तुम ने मास्क को तुरंट पकड़ लिया अरे तू अब तक अपने दिमाग से चल रहा था उसके कहां मिला तुझे वो जंगल में मंदिर के पास बस एक वार किया और उसकी गर्दन उतर गई कहां मिला कि.... कर दोंग llegó मैं और कम तो करिए आगल में किया आगल इससे है को बोल ऐस बोल बोल इस ब्लस्ति को बिधुक बॉल वेड़बराई। देज में पे ? वे वे वेच सह कोज वेच मेज़ बसे ब सुटन DOM06 करे शेच में वेच सब प्याफ बस्टन वे वे अाक, वे अ? वे तवा इकाश मिशा? वे वे अ? चाला, विक्रा, चाला, विक्रा, विक्रा, कहां से आई तुछ में इस्ती हिमत प्यार करेगी तो, चाला, विक्रा, तुम यहां पर क्यों आई हो, सौरी अंजली, वहां बहुत सारे लोग देशने, मुझे कुछ समझ नहीं है, तुम यहांसे चले जाओ, उसके तुम नमें देख लिया तुम आये जाओ, तुम जाओ यहांसे, अंजली, प्लीज को जाओ, और पूर चले जाओ इस ने कि मैं मा डालूगा तो जा यहां से जाना जो अन्जली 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 इसको गर्ण गोला लिया अन्दर गुला लिया इसे शोड़ा चूर दो जिन्दा चला की समझे दो प्यार ने चलिया है अब जो कहिंगे मैं करूगा प्लिस प्रिज चोड़ दीजे ठीके तुछे मारूंगा नहीं छोड़ दूगा लेकिन तुझे मेरी चप्पल चाटने हुए तल्वे चाट इस हरामजादे के लिए मुझे दोका दिया इसी हरामजादे के लिए मुझे दोका दिया उसके यहां से चल कर इपाहर ही रुखनी चाहिए अगार बीच में कहीं गारी रुकी तो तुझे वहीं कार दूंगा है है कि अधिराफ है कि अधिराफ मुझे चोड़े बॉच्छा विख युटार में जाओगी नहीं रहाओंगी हम जन्दुुमें जारह है तुमी साथ चलोगी कर वाट कर दो कर दो कर दो कर दो जॉतू हुआ है इश्क होना किसी को इश्क होना जीते जी मार डाले किसी को इश्क होना थड़ पाहें जुदा होना पढ़ सारी उम्र रोना दिल देके दर्द लेना तनहा यादो यादो में चलना प्यार क्या बाप है, कैसा इन साफ है, कैसा ये शाफ है हो इश्क होना, किसी को इश्क होना, जीत जी मार डाले हो इश्क होना, किसी को इश्क होना दो दिलों को करके जुदा, तुझको जमाने क्या मिला, जाने है किसकी ये खता, और किसको मिली है सजा प्यार की दुश्मन ये दुनिया, जो छिनी हमारी सब खुशिया हाजारों हुए दिल के टुकड़े, क्या सोचा था और क्या हो गया आश्की है जुनू, चीन ले ये सुको, ब्रेमी की जिल्दगी, कर दे नर्क ये जुनू प्यार क्या पाप है, कैसा इंसाफ है, कैसा ये श्रप है हो इश्क हो ना, किसी को इश्क हो ना, जीते जी मार डाले, किसी को इश्क हो ना दिर दिर हो रहे हम जुधा, कैसे जिया अब जाएगा लंबा सफर ये यादों का सदा हमको तड़ पाएगा मिलके भी ना क्यों तू मिला, प्यार का है ये कैसा सिला प्यार का सोरज दिन में ठला, हुए हम पागल देख सरा आश्की है जुनों, चीन ले ये सुकों, प्रेमी की जिन्दगी, कर दे नर्क ये जुनों प्यार क्या आप आप है, कैसा इन साफ है, जैसा ये श्रप है ओ, इश्क होना, किसी को इश्क होना, जीते जी मार डाले किसी को इश्क होना, थड़पा है जुदा होना, पड़े सारी उम्र रोना, दिल दे के दर्द लेना, तनहा यादो यादो में चलना आश्की है जुनों, चीन ले ये सुकों, प्रेमी की जिन्दगी, कर दे नर्क ये जुनों कियार क्याबब है, कैसा इन सब है, कैसा ये शब है, हो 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 किशन जी किशन जी किशन जी किशन जी किशन जी दर्वाजा खोल YOUR किशन जी मैं ट्रेन से खूटकर भागा now मेरे पाओ में मोच आई वह एस लड़की ने तुछ पर हुरोसा किया उसकेल इसे लड़ अज़ी रुको अज़ी चैनली मैं आगया अब मैं कहीं नहीं जाओंगा कॉंघली तुम्हारे साथ arg यह रहौंगा शौरी अंजली मैं कमजौर हूँ लकिन अब मैं तुम्हें चोड़ें अभी प्यार नहीं कर सकता ब्यार करने के लिए इनसान मे मैं फानि आपकर बतातु है अंजली प्लीज मुझ पर भरोाशा करो अंजली, अच्या बताओ, मैं उस राजन को मारूगा तो वगर भरोसा करोगी, ओके, अभी जाकर बताता हूँ उसे, अभी बताता हूँ, जा रहाँ, अभी बताता हूँ, अभी बताता हूँ, अभी बताता हूँ बोल राजन, राजन आज तु मरेगा मेरे हाथों से, तु मरेगा, आज तुझे कोई नहीं बचा सकता कि अभी बताता हूँ, अभी बताता हूँ कि अभी बताता हूँ हुआ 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 हु के लिधा हो और में दिनन हो आखे हो कर दो आखे हो क्वेर सांप चे मां जा के वार शारा शincंट वरा शाका lazीक कि यारा शाना भी आखे हो घरे बुस-ष दूलिए? ए है Bruce? कٌ जा क्वेरन जाक कि बुस भी आम क्वेर न्या के अी है कि आप अप कि अ कि अ कि अप इसे किशन ने इसे मारा गुरुजी कि इसने मारा जी गुरुकुल में घुजकर उसने मारा पर क्यों वह विक्रम वापस आ वह अपस आ गया कहां है वह अभी वह किसना के पास है ठीक है इसे अंदर ले जाओ अब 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 बुसली एब रुसली इस पैर में मोच आए थी शीजे पैर में पलट पर लेट जो आप अब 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 तेरे अंडविय का साइज क्या है क्या है और तो मोच नहीं आई है ना अब किशन जी ये अनजली की फोटो आपके पास क्यूँ है ये अनजली नहीं उसके माह है इसकी माह की फोटो आपके पास क्यूँ है कुछ कहानिया सुनाई जाती हैं, लेकिन कुछ कभी भी सुनाई नहीं जाती अगर मैंने ये कहानी तुम्हें नहीं सुनाई तो जिन्दगी में दूसरी बार बहुत बड़ी गलती होगी मुझसे प्यार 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 कभी मैंने भी प्यार किया था प्यार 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 कभी मैंने भी दिल दिया था मासूम सी वो लड़की प्यार थी वो मुझे से करती दिल उसका मैंने तोड़ा अहा तोड़ा एक लव था एक लव था जो छुपके कला सिखता था दिना गुरु विद्या बड़ी लगन से वो सिखता था करता था साधना वो मूरत के सामने कल रिकला में निपुड होन था उसे हर पल वो डूबा रहता कठिन साधना में बेटा तुमारे गुरुजी कौन है? आप ही मेरे गुरुजी है तुमारा नाम क्या है बेटा? किसन कुमार पहली बार किसी ने उसे इतने प्यार से देखा था मगर वो ती गुरुजी की लाडली जिसे उसने चाहा था जिसे उसने चाहा था तुमारा थाडल्ट प्लिफ। लुालो बचयों ये दिल सिर्फ तुमको चाहे iqbind कही रहना आपाई मैं तो सिर्फ तुमको चाहू diu मेन आता जोड़ो सजनो तुम्हे साथ ने अपना मैंनी चुना आंखों में अपनी सपना तुम्हारा मैंने बुना मैंने बुना जबाजा यहां से तो के बाद जिस थाली में खाया उसी में चेशित गुरुजी जबारा अभी अगर अपना गुरु कहा तो तुभारा सर काट रूँगा मैं निकल जाओ यहां से खबारा यहां से निकल जाओ गुरुजी ऐसी बाते बताने से पहले मुझे खशमा कीजिएगा राधा के बारे में तरह तरह की बाते हो रही है गुरुजी इस जन में उसकी शादी नहीं हो सकती हमारे कुल में आप कोई उससे शादी नहीं करेगा अगर आपको कोई आपति नहों हो तो आपकी प्रतिष्ठा बचाने के लिए आपके घर के इजद बचाने के लिए आपके प्रति मेरी जो भक्ति है आपने जो विद्या मुझे दिये है उसके प्रति मेरा विश्वास समझे प्रतिफल मान लिजी दक्षिना मान लिजी आपको आप्ति नहों तो राधा से मैं शादी करने के लिए तयार हूं गुरुजी किसन मेरी जिन्दगी है पिताजी अपनी जिन्दगी किसी और के हवाले नहीं कर सकती। आप मेरी शादी करवाना चाहते हैं, तो किसन से ही करवाईए। प्रतियोगिता को कौन जीतेगा ये तुम भी जानती हो और मैं भी जानता हूँ। आसुम सी वो लड़की प्यार थी, वो मुझे से करती, दिल उसका मैंने तोड़ा, हाँ तोड़ा गुरू किसका, तुम कौन हो और क्या हो ये चानकर भी, मैंने अपनी सारी विद्या तुम्हे सिखाई, लेकिन मैंने अब तक तुमसे कुछ भी नहीं मागा, ना कुछ लिया गुरू जी, अगर आप कहेंगे, तो मैं अपना दिल भी आपके चरणों में समर्पित कर दूँगा, कहिए आपको क्या चाहिए गुरू जी, वहां तुम हारोगे, ये वादा दो मुझे, वही मुझे चाहिए, वही मेरी गुरू दक्षना तुम मुझे दोगे, तो वादा दो, वादा दो, वादा गरो पिसना आज है पैसला तेरे प्यार का तेरे प्यार का बर्वान होके भीहार ना होगा पुर को दिया वचन भाना होगा तालिम है दुनिया चिने प्यार के खुशिया खित्मत में तेरे यही लिखा था जाहा था जो पालिया उस कुर ने देरे शेरे जड़ होगा तुम मुझे जब भी छूते हो मुझे किसन की याद आती है पिजलियों की गरज में फिर एक भूल खिला आसूओं की बारेश में एहसास खोशी का हुआ अंजाना डर था फिर भी आपों में उसकी कुई शुरू फिर नहीं काने दुख भरे उसके जा किसना अब वो किसी भी समय मरने वाली है जा कर उसकी मौत को अपनी आखों से देख ले राधा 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 किसन यह हमारी बेटी है किसन सच में किसन पर इसकी जिंदगी मेरी जिंदगी की तरह मत होने देना इसके सारे सपने तुमें ही पूरे करने हैं इसके जवान होने के बाद अगर यह किसी को पसंद करे तो उसे इस से मिला देना मेरे इस सपने को तुमेह पूरा करना ही होगा किसन मुजसे माधा करो इससे पूरा करोगे बादा करो हो अ बादा कराई कि अल्ट है यह एपधा यह जो खिए यह जो छो लंबी उम्र दिया है जब तक तू जिन्दा रहेगा तक तक दूरोता मेरे गुरु ने मुझसे बढ़कर तुझे अपना शिष्य माना, जिस राधा से मैंने प्यार किया वो भी तुझे से प्यार करती थी, इतने सालों तक मैंने कितने आसुप आए हैं तुझे पता है, इसे तो मैं पहली रात को ही माँ डाल था, लेकिन मेरे बदले के लिए उतन मेरी बच्ची अब, मेरे घर में मेरी बच्ची बनकर पड़ी होगी, और इसकी पत्तर जिंदिगी दे कर तुझ घुट-घुट कर जियेगा, तुझे अपने गुरु की इज़त को और राधा के प्यार को कलंकित नहीं करेगा जानता हूं, और कभी मुझ भी नहीं जाएगा कि यह तेरी बच्ची है, यही है तेरे लिए सबन, और यही है तेरे लिए मेरा बदला, निकल यहां से बाहर, प्यार, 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 कभी मैंने भी प्यार किया था, सॉरी किशन जी अंजली के पीछे इतनी बड़ी कहानी है ये मुझे पता नहीं था मैं आपको इतना दुख दूँगा मैंने नहीं सोचा था मैं नागपूर वापस चला जाता हूं किशन जी सॉरी किशन जी सॉरी अच्छा त्याग कर रहे हो वे प्यार के लिए भले ही किसी का त्याग कर दो लेकिन प्यार का कभी त्याग मत करना प्यार का त्याग करने वाले लोग मेरी तरह रोज घुट-घुट कर मरते हैं तुम जो करने जा रहे हो वही बरसों पहले मैंने वही गलती की थी अब तक वो मरने की कोशिश भी की है मैंने त्याग करने वाले जिन्दगी भर पस्त आते हैं और बाकी सब लोग बाकी सब लोग अपनी जिन्दगी मज़े में गुजारते हैं वो बिचारी पागल है उसने तुम्हें अपना मान लिया है बेटा उसे ऐसे मत छोड़ो अंजली के लिए रुको अंजली के लिए मुकाबला करो तुम्हारे पीछे मैं रहूंगा ना मैं रहूंगा तुम्हें प्यार के लिए मुकाबला करके जीतना होगा समझ गए ना अग किस चीज से मारा उसने सारे शरीर में निशान हो गये हैं कितनी बार मैंने कहा है तुझसे गली में घूमने वाले कुटें घर में खुशाएंगे दर्वाजे बंद रखा करो मेंशा जो रे कुटी मेरे गुरु कुल में घुस कर मेरे लड़कों को मार कर अब मेरे ही घर में घुसाया तो मौत को ढूड़ने के लिए तुझे आने की दुरूत नहीं थी वो तुझे ढूडने के लिए बहुत पहले निकल चुकी है मैं यहां तुमसे ही मिलने आया हूँ वीरभद्र वो दुनों बहुत प्यार करते हैं हमें उनके रास्ते में नहीं आना चाहिए मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यह बताने वाला तू कौन है वो बहुत अच्छा लड़का है अंजली की किसमत अच्छी है जो वो उसे मिला ना मत करो ए तु यहां से चाहेगा या मैं यहीं कजालू तुझे इसे को अंजली किसे चाहेगी और उसकी शादी किसे करनी है यह सोचना मेरा काम है तू कौन होता है बीच में बोलने वाला वो दोनों छोटे बच्चे हैं दबाव डालो के तू मर जाएंगे अंजली जान दे देगी वीरभद्र मर जाएगी वो तू जो कह रहा है वो करने से तो अच्छा है कि वो मर जाए मुझे ज़्यादा खुशी मिलेगी वैसे वो मर या जीए तुझे उसे क्या है अब निकल ले हाँ से वीरभद्र मैं उस लड़की के बाब के तरह बोल रहा हूं तू अंजली का भाभ नहीं है क्या हुआ तू अंजली का भाभ नहीं है तू देख क्या इना आ है तो तुझे और उस लड़के को ज्यादा तर्पा तर्पा कर नहीं मारेंगे इस बात का मैं वादा करता हूँ अब निकल तो आप तो सब कुछ जानते हैं उस समय आप मेरे गुरू थे इस बात को ध्यान में रखकर अपना प्यार और आपकी बेटी की इज़त बचाने के लिए सारी जिन्दगी मैंने अपनी जुबान बंद रखी अपनी बेटी से दूर रहकर नर्क की जिन्दगी जी पर ये मेरी बेटी की जिन्दगी है आपकी एक गलती की वजह से कितनी जिन्दगिया बरबाद हो गई हैं देखा अब मेरी बेटी की जिन्दगी को उसकी मा जैसी ना होने दीजिए गुरुजी देखें कल मैं पंचों के पास जाने वाला हूँ वो सब आप की बात मानते हैं अब दोबारा वही गलती मत होने दीजिएगा मेरी बेटी को एक अच्छी जिन्दगी दीजिए रुच्चों हमारे कुल देवता कलरी है हमारा आचार व्यवार अतिपवित्र है हमारा सामप्रदाई सरवश्रेष्ट है हमारे सामप्रदाई में आउरत की जुबान ही आखरी जुबान होती है इसलिए इस लड़की की इच्छा का हम सब को सम्मान करना चाहिए लेकिन यहाँ समस्या दूसरी है यह लड़की जिससे प्यार करती है वो हम में से एक नहीं है हमारे संस्कृती को जानने वाला हमारे प्रांद का नहीं है इन्ही बातों को ध्यान में रखकर यह पंचायत एक निरणे पर पहुँची है पिढ़ी दर पिढ़ी जिस संस्कृती को हम बचाते चले आ रहे हैं वो भंग नहीं होनी चाहिए हमें और कोई अधिक कठोर कदम ना उठाना पड़े इसलिए इस लड़की को उससे विवा करना चाहिए जहां इसके माताबिता करवाना चाहते हैं यही हमारा दिर्णे है उसी तरह इस लड़के को इस गाउं की सीमा से और इस लड़की के जीवन से सदा के लिए निश्कासित करते हैं अगर इसने दुबारा गाउं में कदम रखा तो इसे मृत्युदण मिलेगा शमा चाहता हूं मैं पंचायत से प्रश्टम पूछूं इतना बड़ा तो नहीं हूं मैं पर आप बड़ों को एक छोटी बात याद देलानी है मैं भी आप मेंसे नहीं हूं मैं आपसे नीची जातिका हूं लेकिन जब मेरी भी ऐसी ही समस्य आये थी तब आपने मुझे इस गाउं से निश्कासित तो नहीं किया कुछ औरी फैसला सुनाया था क्या यहीं है आप सभी का धर्म क्या यहीं है आपका हमारी लिए नियाए हमें वो फैसला याद दिला कर हाज एक अन्याय होने से बचाने के लिए किशन जी हम आपका बहुत भ़़त धन्यवाद करते हैं कुल रद्ध जी ने हमें सला दी है इसलिए हम अपना फैसला बदल रहे हैं इस लड़के को इस गाव से निश्काशित नहीं कर रहे हैं लेकिन अब जो फैसला हम करने वाले हैं उसमें कोई बदलाव नहीं होगा इसका दौनों पक्ष सम्मान करेंगे लड़की जीसे चाहती है और उसके मातापीता जीसे चाहते हैं अगर वो अलग-अलग विक्ति हो तो इन दौनों के बीच कली प्रतियोगिता होना ही हमारा धर्व इन दौनों के बीच जो कली प्रतियोगिता होगी उसमें जो जीतेगा वो ही इसका वर बनेगा यही हमारा फैसला है किशन कुमार जी, क्या आपको हमारा फैसला मनजूर है? ये कैसा फैसला है बंचुग? जब ये दोनों एक समूख के हैं ही नहीं, तो फैसला उनके पक्ष में ही जा रहा है न? ये अन्याय हो रहा है इसके साथ पंचायत के इस फैसले को मैं अपने सच्छ मन से स्विकार करता हूँ ये प्रतियों किता जितनी जल्दी होगी मेरे विचार से ये उतना ही अच्छा होगा गिसना जी आपने ये फैसला स्विकार नहीं किया तो आपको मिलने वाला मौका वापस ले लिया जाएगा तब आपको हमारा पहला फैसला ही मानना पड़ेगा इस लड़के को गाउं से निश्काशित कर दिया जाएगा बोलिए क्या हमारा फैसला आपको मंजूर है श्रावनमास की पूर्णिमा के दिन सवेरे दस बजे ये प्रतियोंगिता होगी पंचायत से मेरी एक छोटी से विरती है इस प्रतियोंगिता के होने तक किसी भी हाल अप में ये लड़का मेरी बेटी से नहीं मिलेगा ऐसा ही होगा उस कमीने को मारने के बाद उसी को तुम्हारा मंगल सूत्र बनाऊंगा दिखने में तो आप बहुत बुद्धी मान लगते नकिस काम बेवा को पूरा किया है आप ले पता है तुम किस से बात कर रही हो चले जाओ विक्रम तुम यहां मत रुको यह लग तुमें मार डालेंगे तुम चले जाओ तो भी तुम जिन्दा रहोगी यह वादा करो मुझसे वादा करो मुझसे वादा करो मुझसे किशन जी ये कल्दी सीखने के लिए लंगोट क्यों पहनते हैं क्योंकि पैंट पहन का सीखते अच्छे नहीं लगोगे ये क्या कर रहे हो इस लंगोट की फिटिंग कुछ अजीब सी लग रही है वो अपने आप ठीक हो जाएगी तुम ये नारियल चीलो ये क्या किशन जी आ क्या हुआ नारियल चीली के लिए कहा तो यहां मां क्या देख रहे हो नारियल चीलो वो ही तो किशन जी चाकू या कोछ ढूंड रहा हूं चाकू गणास चाहिए हम जीए जलो अड़ डुम चे लो आगे तुझ को बढ़ना होगा, तुफानों से लड़ना होगा, अंगारों पे चलना होगा, चले चलो भूखे ना कदम ये तेरे मीलो है, लंबे रस्ते मंदिल को पाना होगा चलो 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 किशन जी जोशिक दिर में भर ले आज कसम ये ले ले आनी है तुझको भी चाला है, कुछ भी कुछ भी हो जाए चलो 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 इन छिलको को पीज कर आटा बनातू तीन बार अंदर तीन बार बार 500 मीटर रस्यां, 120 लीटर तेल और 10 बोरी बुरादा ये लिजे 15,000 रुपिय है नमस्ते खिशन जी, मुझसे नारियल छिलवाई उनमें से तेल भी निकलवाया उसकी जड़ से रस्य भी बनवाई और छिलकों का बुरादा बनवाई अब ये कलरी कब सिखाएंगे आप मैं तुम्हें कलरी नहीं सिखाना चाहता था मेरी बेटी को चाहने वाला मेहनत से काम करके उसे खिला पाएगा या नहीं ये सोचा था, बस हाँ, ये लो तुम्हारी पहली कमाई है ये उसके लिए कुछ खरीद लेना ठीक है वो सब तो ठीक है अगली हफते प्रतियों किता है न तो फिर कलरी का क्या करेंगे प्रतियों किता है चले चलो बदमाश कहींगा आपके दूरज से मिला तू और समा को दे जुपा दू ताहसरा तेरा यहार जीतना है यूत ये पानी से तू आग बंजा फूल से फालाद बंजा गम नहीं है तू किसी से आज दिखा दे दम तू लंगोट से दौडने में दिक्कत हो रही थी है ये मुश्किल बड़ा ही मुकाबला तूतना पर ये से आहां सिला जाकी बाजी है तुझको लगानी ख़तरों से मौत से खेता जाना हो चले चलो चले चलो चले चलो तू बढ़ना होगा तूफानों से लड़ना होगा अंगारों पे चलना होगा चले चलो रूखे ना हदम ये तेरे मीलो है लंबे रस्ते मंजिल को पाना होगा चलो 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 उसके दिल की धड़कने भी सुनाई देनी चाहिए किसन की विद्या को जानते हुए हमें भी समभल कर रहना हुए कलरी यहां से नहीं होती यहां के होती है यहां से तुम्हें अपनी ताकत जानने के लिए पहले सामने वाले की ताकत को पैचाना हुगा किसी विद्या का सही आकलन कोई दूसरा नहीं कर सकता तुम्हें खुद करना हुगा जीतने का जुनून जब तुम्हारे दिल में होगा तो सत्र शक्ती भी तुम्हारे हाथों में आ जाएगी तब तु मुसाद का सही स्क्राद हो छलू, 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 छलू ऑगी नगलना होगा दूपानों से लढना होगा अंगारों पे जलना होगा लब चलू, ठुटे ना कईनल के तेदे जिए, में लंब रखते छो पाना होगा छलू, छलू, छलू मन का सच्चा प्यार कभी भी नहीं हारता वही तुम्हें जिदाएगा अगर उसे मारना चाहते हो तो अपने अंदर की लौको भक भक करके चलने दूँगा अपने यंशफ साशिक में मैं अबस्अ करणं़ अपने अपने अरी तो कैनलो कर रखता है वहारता है वहारता है अपने लोक अजोड़त को अपने मारना चाहते है ए विक्रम ये सब क्यों कर रहे हैं ये कलरी प्रतियोगता रहने दो हमारे साथ घर चलो वो तुम्हें माग आलेगा अंजली के विना भी मर चाहूंगा विक्रम ने पात मान विक्रम विक्रम अपनी जान देने पर रुगा है शर्ष्ट्र क्या है मेरी मुठी मेरी मुठी शुरू करो शुरू थे मुठी थे मुठी अाby बताष से वहई है तड़ य्ष्ट्र बताव प्रतियो थान भाशची वा-ग . आसमे रमको वो इसी मेरी मुठी है अग्जैनल दालोंगा पिछे पीछे डालोंगा तुछे अदुछ जाओ मैंने तुम से क्या कहा था और तुम कर क्या रहे हो उसके लेफ्ट साइड में रहो हूं हां रेफ्ट साइड में रहना है तुम्हें समझ के उसके लेफ्ट साइड में रहना है तुम्हें आखें मत बंद करना शुरू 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 बंद करना Ой पर फालिन कि वहाता नंrice हुआ हो जो चारा था जाराम हुआ सिरी ह二 में हम क्या हुआ बाई ये लेप उसकी आँखों में लगा देना है शुरू नक्ष्ईली प्ट्ट नक्ष्ट नक्ष्ठली झाकि Wie छो उडसे है क्या व हो अ क्योभ खंता वा तो जो शुरू अज्ञांतर अब रहने देते हैं इसे यही पर रोग देते हैं रहने दो शाबास शाबास लेकिन अब जादा हमें नहीं लगना चाहिए अब जाओ बज्याओ वेटा रुगजाओ पर प्राइस करों हां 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 काता है याहााँ आ पाहाँ वहा वाहाँ जिख्षे लाहार लाहाँ जान. यहाहा हौ अगर भॉाहा आडिली विख्षे सेधरीन, इंपक्ивать कौन señor यहा बादे ऩाहा bending में कक बादेनिे कर दो でज्का लिखे भ villages कि अए ए कि अट क्यों रहे तो उट क्यों रहे तो पट कि अट कि अट हाँ! बेटा, रहें दो, बेटाने? इसे यहीं खत्र कर दो सिसक्ट के सिसक्राइट है यह आखरी राउंड है शुरू करो करो हुआ है कि अधिस आधाए भेक ढ़नी था यह आ आधा है कंदे है आखे मत खोलना अभी तुम्हें एक दवा दूंगा घोड़ी की तरह दढ़ना लगोगे सुनीज सुनीज समपता दिया है रुको रुको यहां में बैठो यहां मेरी गुडिया क्या खाएगी क्या पीएगी पानी पीएगी मैं अभी लेकर आया नहीं नहीं पानी नहीं नारियल पानी लेकर आता हूं नारियल पानी सेहत के लिए अच्छा होता है मीठा होता है यहीं रहना मेरी रान्नी मिटिया अभी आता हूं तुमने जो सपना देखा था वो किसना ने पूरा कर दिया पुरा कर्दिया पुरा कर्दिया पुरा कर्दिया